Hello everyone, welcome back to my channel. अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, मेक श्योर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दिया होगा ताकि कोई भी न्यू वीडियो मैं इस चैनल पर अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप सभी स्टूडेंट्स तक पहुँच जाए। सो स्टूडेंट्स, जब से आप सबका SSC MTS and Havaldar 2022 वाला रिजल्ट आउट हुआ है, तब से मैं कमेंट सेक्शन में बहुत बार एक कॉमन क्वेश्चन पढ़ चुकी हूँ। ठीक है, वो कॉमन क्वेश्चन ये है कि मैम क्या हवलदार के रिजल्ट आने से हमारे एमटीएस 2022 वाले रिजल्ट पे कोई अंतर आने वाला है कट ऑफ में क्या? एंड सेकंड आपका क्वेश्चन था कॉमन कि मैम हमारा एमटीएस का रिजल्ट कब तक आएगा। ठीक है, तो इन्हीं सब टॉपिक्स पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, डिस्कशन होने वाला है इन्हीं टॉपिक्स के ऊपर, तो वीडियो में आप बने रहें। ठीक है, और मैं एक और चीज़ क्लियर कर दूं कि इस बार जो वैकेंसी थी उसमें आपकी जो है तीन टाइप की वैकेंसीज थी एज वाइज अगर हम देखें तो। एक अठारह से पच्चीस वाली एज स्टूडेंट्स के लिए थी वैकेंसी, एक अठारह से सत्ताईस स्टूडेंट्स वाली थी, अठारह से सत्ताईस एज वाले स्टूडेंट्स के लिए थी, एंड एक हवलदार पोस्ट के लिए थी। तो क्योंकि हवलदार का पोस्ट तो रिजल्ट आ चुका है तो उसको हम लोग साइड में रख लेते हैं। बात करने वाले हैं इस वीडियो में हम अठारह से पच्चीस और अठारह से सत्ताईस एज ग्रुप का क्या कुछ आपका जो है कट ऑफ रहने वाला है आफ्टर नॉर्मलाइजेशन। ठीक है, विद वैकेंसी हम लोग बात करेंगे कितनी क्या वैकेंसी थी और कितना क्या आपका कट ऑफ रह सकता है। तो चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं with the age group 18 to 25। ठीक है, तो यहाँ पे हम कट ऑफ आफ्टर नॉर्मलाइजेशन की बात करने वाले हैं अठारह से पच्चीस वाले एज ग्रुप की। तो देखिए एमटीएस में अठारह से पच्चीस एज ग्रुप का जो आपकी वैकेंसी थी उसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी आपकी nine thousand three hundred and twenty nine थी। ठीक है, अठारह से पच्चीस वालों के लिए। तो इसमें कट ऑफ देखते हैं हम लोग कैटेगरी वाइज। सबसे पहले यूआर की बात करते हैं तो यूआर के लिए जो आपका कट ऑफ है आफ्टर नॉर्मलाइजेशन वो एक सौ बाईस से लेके एक सौ पच्चीस तक रह सकता है। ठीक है, ओबीसी के लिए एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस, एससी के लिए हंड्रेड से वन हंड्रेड फाइव, एसटी के लिए नब्बे से पंचानवे, ईडब्ल्यूएस के लिए जो है वो एक सौ अठारह से लेके एक सौ इक्कीस और अदर्स के लिए एटी सिक्स प्लस जा सकता है। ठीक है, तो ये जो आपके जो भी स्टूडेंट अठारह से पच्चीस में थे एमटीएस में उनका कट ऑफ है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे आपको हर कैटेगरी वाइज में कट ऑफ बता दिया है। अब बात कर लेते हैं cut off for the age group eighteen to twenty seven। अब अठारह से सत्ताईस साल वाले एज ग्रुप में जो बच्चे आते हैं, कैंडिडेट्स आते हैं, उनके लिए है। तो अठारह से सत्ताईस एज ग्रुप के लिए जो आपकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज थी वो two thousand six hundred and sixty five थी। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा डिफरेंस है, वहाँ पे आपको कितनी सारी वैकेंसीज थी और यहाँ पे जैसी एज ग्रुप सत्ताईस में आया तो आपकी वैकेंसी काफ़ी कम हो गई है। तो इसमें जो है आपका कट ऑफ और हाई जाएगा क्योंकि इसमें आपका जो नंबर ऑफ सीट्स है वो काफ़ी कम हो गया है। तो यूआर के लिए एक सौ अट्ठाईस से एक सौ बत्तीस यहाँ पे जा सकता है आफ्टर नॉर्मलाइजेशन। ओबीसी स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे एक सौ पच्चीस से एक सौ तीस आपका कट ऑफ रह सकता है। ईडब्ल्यूएस स्टूडेंट्स के लिए एक सौ अट्ठाईस से एक सौ इकतीस और एससी स्टूडेंट्स के लिए एक सौ अट्ठारह से लेके एक सौ बाईस आपका कट ऑफ रह सकता है। एसटी स्टूडेंट्स की बात करें तो एक सौ आठ से लेके एक सौ बारह और अदर्स के लिए नाइन्टी फाइव टू हंड्रेड जो है वो आपको देखने के लिए मिल सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है हमने एज वाइज कट ऑफ की बात की है आफ्टर नॉर्मलाइजेशन। इससे पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ, स्टेट वाइज कट ऑफ की भी हम बात कर चुके हैं, ठीक है। और भी एसएससी के ऊपर वीडियोस जो है एमटीएस के ऊपर आपका रिजल्ट कब आएगा उसके ऊपर भी वीडियो अपलोडेड है, आप जाके प्लीज़ जो है एक बार चेकआउट कर सकते हैं। और बात कर लेते हैं अब लास्टली कि आपका रिजल्ट कब तक आएगा। तो देखिए, जैसे कि मैंने प्रीवियस वीडियोस में ही बता रखा है, आपका रिजल्ट अभी नहीं आएगा। जब हवलदार का पीटी पीएसटी वगैरह हो जाएगा देन आपका रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर किया जाएगा। मैम ऐसा क्यों हो रहा है, तो इसका आंसर ये है कि क्योंकि अभी जो है आपका एमटीएस में क्या है कि बस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, देन आपका ज्वाइनिंग हो जाता है। बट हवलदार में ऐसा नहीं है, पहले आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट होगा, मेडिकल होगा, देन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के स्टेज पे वो लोग पहुंचते हैं। दैट्स वाई आप सभी का ऐसा थोड़ा सा डिले हो रहा है, ठीक है। तो आपका जो रिज़ल्ट है, फाइनल रिज़ल्ट है, वो उन्हीं लोग के साथ जारी किया जाएगा अलग अलग लिस्ट में, ठीक है। तो अभी आपके रिजल्ट को काफ़ी टाइम है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। जो भी आपको लेटेस्ट अपडेट मेरे को मिलती रहेगी, मैं आपको अपनी वीडियो के थ्रू वो लेटेस्ट अपडेट अपलोड करके बताती रहूँगी। Okay students, thank you so much for watching this video.